नेक्स्ट क्वेश्चन नोमर 3 और यहां पर दिया हुए जेड़ बाइजेड प्लस 15 इकल टू 4 बाइण तो यहां पर क्या करना है इसमें अल्रेड यह फ्रेक्शन में दिया हुआ है तो इसको मल्टिप्लाइ कर लेते हैं जैसे 9 को जेड़ से मल्टिप्लाइ करेंगे तो 9 z ह पहले हम फोर लिख लेते हैं उसके बाद हम लिखेंगे जैड प्लस 15 यह हो गया नाइन जो है इसको हम रखते हैं 9 z और इकल टू 4 z 4 जैड़ फोर जैड़ हो जाए और यह प्लस 15 फोर जा तो नहीं चुक साथ होता है 60 हो जाएगा प्लस 60 यह हो गया अब वेरियेबल नमर क इसको एक साथ करेंगे तो 9z है पहले से और इसको यह प्लस में इधर तो इधर आके माइनस हो जागा 4z इकवल टू 60 प्लस में इधर प्लस ही रहेगा तो 9 में से 4 चला गया तो बच जाएगा 5z इकवल टू 60 हो जाएगा अब हमें जेड निकालना है तो जेड इकवल टू क इसका मतलब है कि जेड इकवल टू 2L और यहीं इसका आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्वेशन लेते हैं नेक्स्ट क्वेशन नमर 4 और यहां पे दिया हुआ है इस तरह से 3y प्लस 4 बाइट 2-6y इकवल टू माइनस 2 बाइफ 5 तो यहां पे क्रोस मॉल्टिप्लाइ करेंगे तो सबस्के पहले हम इसको कर लेते हैं यांपे हो जागा 5 इसके साथ पूरा यह जाएगा थिरी फ्लस प्लस फोर और इसके साथ जो है एकवल टेओ माइनस 2 पूरा मल्टिपॉल हो जागा यह 2-6y मल्टिप्लाइ कर लेते हैं प्लस जो है फाइब फोर्जा 20 प्लस 20 लिखेंगे इक्वल टू यह माइनस यह प्लस तो माइनस फॉर हो गया तो माइनस फॉर और यह माइनस माइनस प्लस हो जागा यह हो गया अब जितने भी वेरियाबल नमर है उसको हम इधर कर लेते हैं यहां पे हो गया 15 y इक हो और यह होगा यहां प्लस में घ्मालव हो जागा माइनस 12 y को टू इह इदर जो है पहले से फोर माइनस में है इसको वैसे ही रखते है इसको उठा कि अधिर करते है यह प्लस में है तो यह माइनस 20 हो जाएगा कि अब यहां पे 15 में से टूट गया तो 3 बज़ी यह थे आम 3y लिखेंगे 3y यह मैनस मैनस प्लस होगा लेकिन साइन मैनस ए रहेगा तो यह तुट्टिफवर होजागा माइनस ट्वैंट फ्वैंट आ Ann Ses 24 अब वा इक को वन कडिए तो यहां पर हम निख लिते हैं वाई कोल्टू मैनस टुटिफवर जाए और यहोड बार देड़ हो जाए गांगा ट्री एट यहिए बार अक्क्ति यह तो यह माइनस जो है माइनस रहते आप तो इसका मतलब है कि two equal to minus four y three तो इसमें भी क्रोस मल्टिप्लाय कर लेंगे हम लोग तो यहां पर हो गया 3 और 3 के साथ 7 y प्लस 4 कम्प्रेटली यह मल्टिप्लाय होगा इक्वल टू इसके साथ मैनस 4 मल्टिप्लाय होगा मैनस 4 पहले लिखते हैं और y प्लस प्राकेट में y प्लस 2 अब यहां पर मल्टिप्लाय होगा 3 7 जा 21 हो गया 21 y यह प्लस यह प्लस तो यह प्लस ही रहेगा यह प्लस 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 होगा 4 3 जा ट्वेल हो गया इक्वल टू और यह मैनस 4 y तो मैनस होगा मैनस 4 y यह मैनस यह प्लस मैनस होगा 4 2 जा ट्वेल हो गया अब यहां पर विरियेबल नमर एकसाथ करेंगे 21 y है तो यह मैनस में है यह प्लस हो जागा इधर आके प्लस 4 y एक्वल टू यहां पर पहले से मैनस 8 है और यह 12 जो है इधर आएगा यह प्लस में मैनस होगा मैनस 12 यह होगा अब यहां प्लस 4 25 हो जागा 25 y एक्वल टू मैनस मैनस प्लस हो जागा तो 12 8 20 हो गया लेकिन साइन मैनस रहेगा माइनस 20 यह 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 वाई इक्वल टू में निकालना है तो यह एक्वल टू मैनस 20 पहले से इधर और यह दो नो मल्टिपला हो रहा है इधर आके 25 डिवाइड हो जागा इसका रह गया है तो इसका आंसर हो जागा माइनस फॉर बाई फाइब यह इसका आंसर हो जागा कम्प्लेट होगे कुश्चिन नुमर फाइब नेक्स कुश्चिन लेते हैं अम्रूब झाल झाल